हाय गाइस, स्वागत है आप लोगों का 48th एपिसोड में DNews के। यहाँ पर हम लोग बात करते हैं डिजिटल टूल्स की न्यूज़ के बारे में। मेरा नाम है Kripesh Adwani. बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। सो, इस हफ्ते हमारे पास डोमेन न्यूज़ नहीं है। स्टार्ट करते हैं हम लोग होस्टिंग रिलेटेड न्यूज़ के बारे में। सबसे पहले यहाँ पर अपडेट आ रही है क्लाउडफ्लेयर की तरफ से। क्लाउडफ्लेयर यहाँ पर अपना खुद का ऑब्जेक्ट स्टोरेज प्रोवाइड करने वाला है। वो अब यहाँ पर डायरेक्टली कम्पीट करेंगे Amazon S3 से, Amazon S3 की जो स्टोरेज रहती है उससे। सो, ये cloudflare R2 storage के नाम से आएगा। यहाँ पर आप लोग वीडियोस को, इमेजेस को या फिर डेटा को होस्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली ये ऑब्जेक्ट स्टोरेज रहेगा डेवलपर्स के लिए। अभी फ़िलहाल ये बीटा में है, देखते हैं कैसे ये धीरे धीरे रोल आउट होता है। स्पीड यहाँ पर आपको डेफिनेटली अच्छी देखने को मिलेगी। क्लाउडफ्लेयर का नेटवर्क काफ़ी बड़ा है एंड ऑब्जेक्ट स्टोरेज के साथ में अब ये अच्छे से कम्पीट भी कर पाएगा AWS के अगेंस्ट में। देखते हैं कब या कब तक ये लॉन्च होता है पब्लिक के लिए। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है ड्रॉपबॉक्स की तरफ से। ड्रॉपबॉक्स यहाँ पर क्लाउड स्टोरेज के अलावा आप काफ़ी सारे और नई नई चीज़ें भी ट्राई कर रहा है। यहाँ पर इन्होंने तीन चीज़ें रिसेंटली लॉन्च करी है, Dropbox capture, Dropbox replay और Dropbox shop features. Dropbox capture basically एक एक्सटेंशन है जिसके थ्रू आप लोग स्क्रीनशॉट्स वगैरह ले सकते हो, गिफ्ट्स वगैरह क्रिएट कर सकते हो, वीडियोस वगैरह रिकॉर्ड कर सकते हो अपने स्क्रीन पे। तो ये एक एक्सटेंशन है। देन है हमारे पास यहाँ पर Dropbox replay. ये फीडबैक देने के लिए है, अगर आपको फीडबैक देना है वीडियोस के ऊपर तो फिर Dropbox replay का यहाँ पे यूज़ किया जा सकता है। फीडबैक टूल्स के लिए मैंने एक रिसेंटली वीडियो बनाया था, अगर आपको देखना है तो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, जहाँ पे इमेजेस के बारे में भी हमने बात करी थी और वीडियोस के बारे में भी। यहाँ पर देन आया है Dropbox shop. अगर आपको ऑनलाइन स्टोर बनाना है ड्रॉपबॉक्स के थ्रू तो इसका यूज़ कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल ये सब बीटा में है एंड एट प्रेजेंट मुझे कैप्चर इनका पसंद आया है और रिप्ले मुझे पसंद आया है। देखते हैं कब तक ये पब्लिक के लिए लॉन्च होता है। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है गूगल क्लाउड की तरफ से। गूगल क्लाउड अब यहाँ पर AMD के एपिक 7003 सीरीज वाले प्रोसेसर यूज़ करने वाला है एंड ये अच्छे प्रोसेसर्स हैं, क्लाउड सर्वर्स के लिए अच्छे प्रोसेसर्स हैं। ज़्यादातर लोग इंटेल यूज़ करते हैं, बट जो AMD की एपिक सीरीज आई है रिसेंटली वो भी काफ़ी अच्छी है। ये 30% बेटर प्राइस परफॉर्मेंस रेशियो प्रोवाइड करेंगे एज पर गूगल। अब बात करते हैं हम लोग वीपीएन और साइबर सिक्योरिटी न्यूज़ के बारे में। सबसे पहले यहाँ पर अपडेट आ रही है 1Password की तरफ से। 1Password और फास्ट ईमेल का यहाँ पर इंटीग्रेशन हो चुका है। फास्ट ईमेल एक सर्विस है जहाँ से आप लोग मास्क ईमेल एड्रेस यूज़ कर सकते हो, मास्क ईमेल एड्रेस बना सकते हो। मतलब मैं एक फेक ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकता हूँ हर एक वेबसाइट के जो मैं वेबसाइट विजिट कर रहा हूँ। एंड देन इससे एडवांटेज ये होता है कि आपके जो ईमेल एड्रेस है वो ज़्यादा लीक नहीं होते हैं, क्योंकि आपने कभी अपना ओरिजिनल ईमेल एड्रेस दिया ही नहीं होता है। तो आप उसको दे दो, जब आपका काम खत्म हो जाए तो उस ईमेल एड्रेस को डिलीट कर दो। तो वो होते हैं मास्क्ड ईमेल एड्रेस। सो मैं इसका काफ़ी यूज़ करता हूँ, टेस्टिंग के लिए मैं काफ़ी यूज़ करता हूँ। मैं अपने ईमेल एड्रेस नहीं देता हूँ, नहीं तो काफ़ी स्पैम क्रिएट कर देते हैं। तो ये इंटीग्रेशन तो हो गया है, बट अभी आपको ये अगर यूज़ करना है 1Password के साथ में तो काफ़ी इजीली आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो। आप लोग पासवर्ड भी एंटर कर सकते हो, नई ईमेल आईडीज़ भी काफ़ी इजीली जनरेट कर सकते हो। तो इंटीग्रेशन इनका काफ़ी अच्छे से हो गया है 1Password ऐप के अंदर। लेकिन आपको यहाँ पर फिर भी फास्ट मेल का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। अगर आपके पास फास्ट मेल का सब्सक्रिप्शन नहीं है तो आप इंटीग्रेशन नहीं कर पाओगे, उनका एक अलग से पेड प्लान रहता है, वो आपको लेना पड़ेगा। तो ये इंटीग्रेशन है, दोनों साथ में आपको एक साथ नहीं मिल रहे हैं, सिर्फ ये इंटीग्रेशन है। अगर आपने फास्ट मेल सर्विस का यूज़ कर रहे हो तो इंटीग्रेट कर सकते हो। सो यहाँ पर आपको बेसिकली कन्वीनियंस मिल जाती है। और अगर 1Password के अभी आप लोग कस्टमर हो, आपको फास्ट मेल भी चाहिए तो अभी आपको 25% ऑफ भी मिल जाएगा। मैं पर्सनली इसको यूज़ नहीं करने वाला हूँ क्योंकि मेरे पास एक सेपरेट सर्विस ऑलरेडी है ईमेल्स को जनरेट करने के लिए। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है प्रोटॉन मेल की तरफ से। प्रोटॉन मेल ने अपना एक नया ब्लॉग सीरीज़ को चालू किया है, Privacy Decrypted के नाम से है ये। यहाँ पर सारे प्राइवेसी नॉलेज वगैरह ये लोग कवर करेंगे, तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो जाके चेकआउट कर सकते हो। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है एक नए android trojan को लेकर के जो मार्केट में काफ़ी तेज़ी से फैला है पिछले कुछ हफ्तों में। यहाँ पर इसने एटलीस्ट 10 मिलियन डिवाइसेस को इन्फेक्ट किया है 70 कंट्रीज़ में से, एंड जिम्पीरियन जेड लैब्स करके है जिन्होंने ये पूरी रिपोर्ट वगैरह निकाली है। बहुत सारे android डिवाइसेस यहाँ पे इन्फेक्ट हुए हैं, बहुत सारी कंट्रीज से यहाँ पर इफेक्ट हुए हैं, इंडिया भी उसमें इंक्लूडेड है। एंड ये सारे ऐप्स android प्ले स्टोर पर अवेलेबल थे। तो ये बेसिकली क्या करता था कि एक पॉपअप देता था फ्री गिफ्ट के लिए, एंड जैसे ही उस पर कोई क्लिक करता था ये मोबाइल नंबर उनसे पूछता था, एंड जैसे ही वहाँ पर कोई अपना मोबाइल नंबर एंटर करता था ये उनको एक रिकरिंग सब्सक्रिप्शन चार्ज के लिए सब्सक्राइब कर देते थे। तो हर महीने आपके पैसे कट रहे हैं, आपको नहीं पता है क्यों कट रहे हैं, और वो जो भी पैसे कट रहे थे वो सब जा रहे थे इनकी जेब में। तो काफ़ी बड़ा बड़ी स्केल पे ये किया है इन्होंने, यहाँ पे मिलियंस चुराए हैं इस तरीके से। प्ले स्टोर से फ़िलहाल इन ऐप्स को निकाल दिया गया है। मैं इन ऐप्स की लिस्ट आपको स्क्रीन पे दे दूंगा। तो ये जितने भी ऐप्स हैं ये सबको फ़िलहाल के लिए रिमूव कर दिया गया है प्ले स्टोर से, लेकिन कुछ कुछ हैं अभी भी जो थर्ड पार्टी स्टोर्स पर अवेलेबल हैं, तो आप लोग संभल के रहिएगा। एंड क्या कभी आपके android फ़ोन में कुछ मैलवेयर्स वगैरह आए हैं? Do let me know in the comment section below. अब बात करते हैं हम लोग कुछ जनरल digital News के बारे में। सबसे पहले यहाँ पर अपडेट आ रही है recurring payments को लेकर के इंडिया में। यहाँ पे अक्टूबर मंथ से, मतलब इस महीने से जितनी भी recurring payments आपकी होती है क्रेडिट कार्ड के थ्रू, वो सब अब ऑटोमेटिकली नहीं होगी। उसके लिए टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहेगी। मतलब अगर यहाँ पर मैं एफ बी एड्स यूज़ कर रहा हूँ जो मेरे क्रेडिट कार्ड से ऑटोमेटिकली डिडक्ट कर लेता था पेमेंट पहले, या फिर मैं किसी होस्टिंग सर्विस का यूज़ कर रहा हूँ, या फिर मैं गूगल क्लाउड का यूज़ कर रहा हूँ, ए डब्ल्यू एस का यूज़ कर रहा हूँ, या कोई भी ऐसी सर्विस जहाँ से मेरा क्रेडिट कार्ड ऑटोमेटिकली डिडक्ट कर लेता था पैसे, अब वो चीज़ नहीं होगी। अब यहाँ पर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन आ जाएगा, पहले कंफर्म करना पड़ेगा या फिर आपको मैनुअली पेमेंट करनी पड़ेगी। ये चीज़ 5000 के अबव के लिए, 5000 के बिलो अभी भी ऑटोमेटिकली पेमेंट हो सकती है, एंड 5000 के अबव पॉसिबल नहीं रहेगा, अब यहाँ पर उसको मैनुअली करना पड़ेगा। एंड 5000 के बिलो भी शायद से ई मैंडेट पहले करवाना पड़ेगा, उसके बाद ही ये ऑटोमेटिक payments हो पाएंगी। तो क्या है आपकी ओपिनियन इस नए रूल को लेकर के, ये नया रूल आरबीआई के थ्रू लाया गया है, क्या है आपकी opinion? Do let me know in the comment section below.
आ, मुझे अच्छा भी लगता है और बुरा भी लगता है क्योंकि इसके पॉजिटिव्स भी है लेकिन कॉन्स भी है एट द सेम टाइम. जो इसका एक सबसे बड़ा कॉन है वो ये है कि इंडिया के जो सैस बिजनेस है ये उनको काफ़ी अफेक्ट करेगा, क्योंकि एज अ बिजनेस ओनर आप यही चाहते हो कि पेमेंट सबसे ज़्यादा कन्वीनियंटली हो, लेकिन अगर उसमें पेमेंट लेने में ही इतना यहाँ पर प्रॉब्लम्स आ रही है, कस्टमर को प्रॉब्लम आ रही है, आपको अलग से एफर्ट करना पड़ रहा है, आपको उनको रीच आउट करना पड़ रहा है कि यार आपकी पेमेंट ड्यू है, आप पेमेंट करो, आपकी पेमेंट नहीं करोगे तो एक्सपायर हो जाएगा आपका अकाउंट, तो आपको मैनुअली भी वो एफर्ट करना पड़ रहा है, ईमेल्स भी भेजने पड़ रहे हैं, कॉल भी करने पड़ रहे हैं। तो सैस बिजनेस ओनर्स के लिए काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो सकता है और ये एक एक्स्ट्रा हेडेक भी हो जाएगा। तो कंपनीज़ के लिए उतनी अच्छी न्यूज़ नहीं है, लेकिन वो लोग जिनकी पेमेंट्स ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाती है और उनको पता नहीं चलता है, उनके लिए ये एक अच्छी न्यूज़ है। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से। माइक्रोसॉफ्ट यहाँ पर अक्टूबर 5 को लॉन्च करने वाले हैं अपने ऑफिस प्रोडक्ट्स को। एम एस ऑफिस 2021 यहाँ पे लॉन्च हो जाएगा, ऑफिस होम, ऑफिस स्टूडेंट यहाँ पर आ जाएगा। तो उसकी प्राइसिंग अभी यहाँ पर पहले ही रिवील कर दी गई है। इसकी pricing approx dollar one fifty की है फॉर लाइफ टाइम। ये अक्टूबर 5 को यहाँ पे लॉन्च हो जाएंगे एंड ये वन टाइम पेमेंट वाला है, ये रिकरिंग वाला नहीं है। रिकरिंग वाला ऑफिस 365 रहता है। अभी यहाँ पर ऑफिस 2021 आ रहा है जो वन टाइम पेमेंट वाला रहेगा। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है Signal ऐप से। Signal app last week down था एक होस्टिंग आउटेज की वजह से। Signal ऐप वही ऐप है जो व्हाट्सएप के रिप्लेसमेंट में आया था पहले इस साल के स्टार्टिंग में या फिर मिड में, जब प्राइवेसी को लेकर के काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस उठे थे व्हाट्सएप की। अभी क्या आप लोग Signal ऐप यूज़ कर रहे हो? कितने लोगों ने यहाँ पे Signal ऐप यूज़ किया, कितने लोगों ने वापस व्हाट्सएप पर आ गए? Do let me know in the comment section below. अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है शॉपिफाई और फोर्टिनेट को लेकर के। यहाँ पर शॉपिफाई के कुछ वेबसाइट के कुछ पार्ट्स डाउन थे। वो इसीलिए डाउन थे क्योंकि यहाँ पे जो एस एस एल सर्टिफिकेट थी वो एक्सपायर हो गई थी। एंड ये बहुत बार होता है, बहुत बार मेरी वेबसाइट के साथ भी हुआ है कि मेरी एस एस एल सर्टिफिकेट यहाँ पर एक्सपायर हो जाती है और उसके वजह से मेरी वेबसाइट के पार्ट्स, वेबसाइट ही मेरी पूरी डाउन हो जाती है। यहाँ पर शॉपिफाई के कुछ पार्ट्स थे जो डाउन हो गए थे। क्या आपके साथ कभी हुआ है कि आपकी एस एस एल सर्टिफिकेट यहाँ पर एक्सपायर हो गई या रिन्यू नहीं हुई हुई हो ऑटोमेटिकली? बहुत बार ऐसा भी होता है कि जो मेरा फ्री एस एस एल सर्टिफिकेट होता है वो रिन्यू ही नहीं होता है ऑटोमेटिकली, तो उस केस में भी यहाँ पर आपकी वेबसाइट डाउन हो जाती है। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है? Do let me know in the comment section below. अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है USB-C के नए लोगोस को लेकर के। USB-C केबल पर अब आपको कुछ नए लोगोस देखने को मिल सकते हैं। ये बेसिकली बताएंगे कि उसकी ट्रांसफ़र स्पीड कितनी है। एंड मेरे हिसाब से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि USB-C स्टैंडर्ड तो हो गया है, लेकिन USB-C में ही इतने वेरिएशन है कि एक नॉर्मल कंज्यूमर के लिए समझना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है कि चार्ज मैं किससे करूं, अगर मुझे मॉनिटर कनेक्ट करना है तो किससे करूं, अगर मुझे 4K डिस्प्ले कनेक्ट करना है तो कितने किससे करूं, क्या उसकी ट्रांसफ़र स्पीड होनी चाहिए, अगर मुझे लैपटॉप चार्ज करना है तो कौन सी केबल का यूज़ करूं, अगर मुझे मोबाइल चार्ज करना है तो कौन सी केबल का यूज़ करूं। क्योंकि ठीक है पोर्ट तो सेम है, लेकिन केबल की जो ट्रांसफ़र स्पीड है उसमें काफ़ी फ़र्क रहता है और बहुत सारे लोग यहाँ पे डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं। इनफैक्ट ऑनलाइन भी यहाँ पर काफ़ी गलत इन्फॉर्मेशन के थ्रू उन प्रोडक्ट्स को सेल किया जाता है।
तो काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है एंड जज करना यहाँ पे काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। अगर ये चीज़ इंप्लीमेंट हो जाए तो जनरल पब्लिक के लिए यहाँ पर काफ़ी आसानी रहेगी कि लोगो देख करके ही बता दो कि इसकी ट्रांसफ़र स्पीड कितनी है, क्या ये मॉनिटर से कनेक्ट होगा, क्या ये चार्ज कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। तो इट्स अ गुड थिंग, आनी चाहिए। अब बात करते हैं हम लोग कुछ इस हफ्ते की डील्स के बारे में। सबसे पहली डील है यहाँ पर AppSumo पे pCloud की यहाँ पे पाँच सौ जी बी लाइफ टाइम मिल रहा है एंड डॉलर वन ट्वेंटी टू का है ये। मुझे कुछ ज़्यादा खास इसकी प्राइसिंग पसंद नहीं आई है, जो इनकी रेगुलर प्राइसिंग है वो भी डिसेंट ही है। उस पर भी आपको डिस्काउंट्स बीच बीच में मिलते मिलते हैं। डिस्काउंट्स अगेन मैं अपडेट करता रहता हूँ जब भी pCloud की सेल आती है तो। एट प्रेजेंट ये वन ट्वेंटी टू का मिल रहा है AppSumo के ऊपर, तो ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। बाकी आई विल रिकमेंड कि आप लोग उनकी वेबसाइट से जा कर के भी देख सकते हो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे। pCloud क्या है, pCloud क्लाउड स्टोरेज है। pCloud का मैंने डिटेल रिव्यू भी किया है, वो भी आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो। तो देख लो उसको, अगर आपको अच्छा लगे दोनों से प्राइस कंपेयर कर लो, जो भी आपको अच्छा लगे ले लो। और मेरा भी Coupon Code है यहाँ पर कि डॉलर फाइव में आपको फाइव हंड्रेड जी बी मिल जाएगा नाइन्टी डेज़ के लिए। तो ये भी आप लोग देख सकते हो, ट्राई आउट कर सकते हो, टेस्ट आउट कर सकते हो। एंड और ज़्यादा डील्स नहीं है इस हफ्ते, इस महीने ज़्यादा डील्स नहीं आएगी। नेक्स्ट मंथ से यहाँ पे ज़्यादा डील स्टार्ट होना आना स्टार्ट हो जाएगी। ब्लैक फ्राइडे का सीज़न जब आएगा तब आपको काफ़ी सारी डील्स देखने को मिलेगी। तो अगर आपको कुछ खरीदना है तो पैसे बचा के रखो, नेक्स्ट मंथ नवंबर दिसंबर में आपको अच्छी खासी डील्स देखने को मिलेगी, उस टाइम पे इन्वेस्ट कर लेना। So that's all for this one. Telegram channel भी है, Telegram Channel पे भी जाके देख लेना, वहाँ पर भी आपको डील्स वगैरह अपडेट करता रहूँगा। And that's all for this one. I will see you guys in the next one. Goodbye.